पहले टेस्ट मैच के तीसरे दिन का खेल खत्म होने के बाद england ने अपनी दूसरी पारी में छह विकेटें पर 316 रन बना लिए हैं। भारत पर england ने 126 रन की लीड बना ली है। स्टंप के समय क्रीज पर ओली पोप 148 रन बनाकर नाबाद हैं। उनके साथ क्रीज पर रेहान अहमदा 16 रन बनाकर नाबाद हैं। बेन ड्यूकेट का विकेट हासिल करने के बाद जसप्रीत बुमराह ने england टीम के सबसे अनुभवी बल्लेबाज जो रूट को भी अपना शिकार बनाया, जो सिर्फ दो रन बनाकर एलबीडब्ल्यू आउट होकर पवेलियन लौट गए। वहीं england ने अपनी दूसरी पारी में आधी टीम एच के स्कोर तक गंवा दी थी, जिसमें कप्तान बेन स्टोक्स का भी विकेट शामिल है। भारत की ओर से बुमराह और अश्विन दो दो विकेट लेने में सफल रहे हैं, तो वहीं अक्षर पटेल और जडेजा के खाते में वन टू वन विकेट लेने में सफल रहे हैं। भारत की पहली पारी 436 रन पर समाप्त हो गई। england ने अपनी पहली पारी में 246 रन बनाए थे। इस लिहाज से टीम india के पास 190 रन की बढ़त थी। अब england ने दूसरी पारी में 316 रन बना लिए हैं को और अब तक 126 रन की बढ़त हासिल कर चुका है। और चैनल को सब्सक्राइब करें।